स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे ktm की सभी बाइकों की showroom price, on road price की बात करेंगे। इसके अलावा कौन सी बाइक कितनी सीसी इंजन के साथ आता है, कितना पावर और टॉर्क मिलता है, इसके अलावा top speed और mileage क्या रहने वाली है, सभी कुछ के बारे में डिटेल से बात करेंगे। सो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं, ktm की तरफ से आपको तीन कैटेगरी में बाइक देखने को मिलता है। Naked look, fully fairing look यानी कि सुपर sport bike और एडवेंचर बाइक यानी कि टूरिंग बाइक देखने को मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं 125 सीसी में। 125 सीसी में कितनी बाइक आता है ktm की तरफ से? तो ktm की तरफ से 125 सीसी में दो बाइक देखने को मिलता है, duke 125 और rc 125। ये दोनों बाइकों में सेम चेजिस आता है, सेम इंजन आता है। तो फ़र्क क्या है? तो सिर्फ डिजाइनिंग में। Duke 125 fully naked bike है। यदि आप नेकेड लुक लेना चाहते हैं तो duke 125 ले सकते हैं। यदि आप फुली फायरिंग sport bike लेना चाहते हैं तो rc 125 आप ले सकते हैं। इंजन और चेजिस में, टायर डायमेंशन में कुछ भी फ़र्क नहीं है। दोनों ही बाइकों में एलईडी हेडलैम्प नहीं मिलेगा, हाइलोजन बल्ब आता है। इसके अलावा यूएसडी फॉर्क सस्पेंशन दोनों ही बाइकों में देखने को मिल जाता है। इंजन की बात करें तो इसमें इंजन लगाया गया है one twenty four point seven one C C का, liquid cool four stroke single cylinder B S S fuel injector इसमें लगाया गया है। मैक्सिमम पावर निकालती है fourteen point ninety six P S की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है ट्वेल्व एन एम का। ये दोनों बाइकों में सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स लगाया गया है। top speed की बात करते हैं तो दोनों बाइकों में top speed लगभग 120 से लेकर 125 तक की top speed चली जाती है। कहीं ना कहीं rc 125 में थोड़ा सा top speed ज़्यादा मिलने वाली है, क्योंकि इसकी जो डिजाइनिंग है एरोडायनामिक है, तो इसमें आपको थोड़ा सा हो सकता है top speed ज़्यादा देखने को मिल जाए कंपेयर टू duke 125 से। mileage की बात करें तो mileage ये दोनों बाइकों में अप्रोक्स 40 से लेकर 42-43 तक के अप्रोक्स mileage मिल जाएगा यदि आप सही से चलाते हैं तो। ये दोनों बाइकों की सीट हाइट की बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ktm का कोई भी बाइक शॉर्ट राइडर के लिए नहीं होता है। जैसे कि आपकी हाइट पाँच फीट चार इंच, पाँच फीट तीन इंच है तो हो सकता है आपके लिए अनकंफर्टेबल हो, आपका पैर आराम से ज़मीन पे ना पहुँचे, क्योंकि ktm duke 125 का जो सीट हाइट है 822 एम एम और rc 125 का है 824 एम एम, यानी कि जो साढ़े पाँच फीट से ऊपर का बंदा है वही चला सकता है, उनका पैर आराम से ज़मीन पे टिक जाएगा। यदि आपकी हाइट पाँच फीट सात इंच, पाँच फीट आठ इंच है तो आपके लिए कंफर्टेबल रहने वाला है। इसके अलावा दोनों बाइकों की ब्रेकिंग की बात करते हैं तो duke 125 में सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, जबकि rc 125 में डुअल चैनल एबीएस मिलेगा। दोस्तों फाइनली बात करते हैं दोनों बाइकों की शोरूम प्राइस की और on roadprice की। तो सबसे पहले duke 125 की बात करते हैं तो इसकी दिल्ली शोरूम प्राइस है एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपया। on roadprice की बात करते हैं तो ये बाइक आपको लगभग दो लाख तक का पड़ने वाला है, एक लाख अट्ठानवे हज़ार on roadprice है, वैसे आपको लगभग दो लाख तक का पड़ जाएगा। rc 125 की बात करते हैं तो ये बाइक दो लाख पंद्रह हज़ार, दो लाख सत्रह हज़ार तक का ऑन रोड पड़ेगा। आगे बात करते हैं तो अब बात करते हैं दो सौ सीसी में। ktm की तरफ से 200 सीसी में दो बाइक देखने को मिलता है, ठीक 125 की तरह। इसमें भी आपको सेम इंजन देखने को मिलेगा, सेम चेचिस देखने को मिलता है। तो फ़र्क क्या है तो सिर्फ डिजाइनिंग में एक फुली फेयरिंग बाइक आता है तो एक नेकेड लुक में आता है, बस इसके अलावा कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा।
हेडलैम्प की बात करते हैं तो ये दोनों बाइकों में भी एलईडी हेडलैम्प नहीं मिलेगा, हैलोजन बल्ब मिलेगा। डिजाइनिंग की बात करते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों बाइकों में स्प्लिट सीट मिल जाएगा, स्प्लिट ग्रैबरल देखने को मिलता है, अग्रेसिव डिजाइनिंग देखने को मिल जाता है। इंजन की बात करें तो इसमें इंजन लगाया गया है 199.5 सीसी का, liquid cool four stroke single cylinder BSS fuel injection लगाया गया है। मैक्सिमम पावर निकालती है 25.84 पीएस की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है 19.5 एनएम का। ये दोनों बाइकों में भी छः गियर मिलेगा। top speed की बात करते हैं तो ये दोनों बाइकों में 140 से प्लस top speed चली जाती है। mileage आपको लगभग 35 से लेकर 40 तक की मिलने वाली है। और सीट हाइट की बात करते हैं तो duke 200 का 823 mm सीट हाइट है। इसके अलावा rc 200 की बात करते हैं तो 824 mm सीट हाइट है, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है शॉर्ट राइडर के लिए। फाइनली दोस्तों दोनों बाइकों की शोरूम प्राइस की और on roadprice की बात करें तो सबसे पहले duke 200 की बात करते हैं तो इसकी onroadprice आपको लगभग पड़ने वाला है दो लाख बीस हज़ार रुपया। इसकी शोरूम प्राइस है एक लाख नब्बे हज़ार के आसपास। rc 200 की बात करते हैं तो इसकी onroadprice लगभग दो लाख पैंतालीस हज़ार तक का पड़ता है। आगे बात करते हैं तो अब आ जाते हैं ढाई सौ सीसी में, यानी कि टू फिफ्टी सीसी में। केटीएम की तरफ से टू फिफ्टी सीसी में दो बाइक देखने को मिलता है, duke 250 सीसी और adventure 250 सीसी। इसमें आरसी सीरीज आपको देखने को नहीं मिलेगा 250 सीसी में। ये दोनों बाइकों की डिफरेंस की बात करें तो एक एडवेंचर लुक में आता है जबकि एक नेकेड लुक में देखने को मिलता है। इंजन में कोई फ़र्क नहीं है। features आपको दोनों ही बाइकों में एक जैसा ही देखने को मिल जाएगा, जैसे कि दोनों बाइकों में स्प्लिट सीट मिल जाएगा। इसके अलावा दोनों बाइकों में एलईडी हेडलैम्प देखने को मिल जाता है। जो features आपको दोनों ही बाइकों में लगभग एक जैसा ही देखने को मिल जाएगा। सुपर मोटो एबीएस दोनों ही बाइकों में देखने को मिल जाएगा। इंजन की बात करें तो इसमें इंजन लगाया गया है two hundred forty eight point eight C C का, liquid cool four stroke single cylinder B S S fuel injection इसमें लगाया गया है। मैक्सिमम पावर निकालती है twenty nine point ninety two P S की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है ट्वेंटी फोर एन एम का। ये दोनों बाइकों में सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स लगाया गया है। स्लीपर क्लच आपको दोनों ही बाइकों में मिल जाएगा। top speed की बात करें तो 150 से प्लस top speed चली जाती है। mileage की बात करें तो लगभग थर्टी फाइव के एम पी एल तक की आपको mileage मिल जाएगा। सीट हाइट की बात करते हैं तो duke 250 में 823 एम एम सीट हाइट है, जबकि adventure 250 की बात करते हैं तो इसकी सीट हाइट है 855 एम एम। ये दोस्तों ऑफ रोडिंग बाइक है तो इसके हिसाब से आपको सीट हाइट आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसके अलावा adventure 250 में सस्पेंशन ट्रेवल ज़्यादा है, जैसे कि फ्रंट सस्पेंशन 170 mm का है और रियर का 177 mm का। ब्रेकिंग की बात करें तो दोनों बाइकों में डुअल चैनल एबीएस मिल जाएगा, सुपर मोटो एबीएस देखने को मिलता है। दोनों बाइकों की शोरूम प्राइस और onroadprice की बात करें तो duke 250 की पहले बात करते हैं तो इसकी onroadprice लगभग दो लाख सत्तर हज़ार तक का पड़ने वाला है। शोरूम प्राइस एक लाख नब्बे हज़ार तक का पड़ता है। adventure 250 की बात करते हैं तो इसका onroadprice दो लाख अठहत्तर हज़ार तक का पड़ सकता है, दो लाख अस्सी हज़ार जा सकता है। इसकी शोरूम प्राइस दो लाख बयालीस हज़ार तक का पड़ता है।
दोस्तों आगे बात करते हैं तो अब आ जाते हैं 400 सीसी में, यानी कि 390 सीसी की बात करते हैं तो KTM की तरफ से 390 सीसी में तीन बाइक देखने को मिलता है, duke 390, rc 390 और adventure 390। यानी कि तीनों बाइकों में सेम इंजन है, बस चेंजेस आपको फ़र्क देखने को मिलेगा adventure 390 में। इसके अलावा duke 390 और rc 319 में चेंजेस में कोई फ़र्क नहीं है और इंजन में तो आपको तीनों ही बाइकों में सेम देखने को मिलता है। तीनों बाइकों में 373.2 सीसी का liquid cool four stroke single cylinder engine देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम पावर निकालती है 43.52 पीएस की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है 37 एनएम का। तीनों बाइकों में 6 स्पीड का गियर बॉक्स लगाया गया है। top speed की बात करते हैं तो 170 से top speed प्लस चला जाता है। mileage की बात करते हैं तो अप्रोक्स 30 के एम पी एल तक की आपको mileage मिल सकता है। सीट हाइट की बात करते हैं तो ड्यूक में आपको मिलेगा 830 एम एम का सीट हाइट। इसके अलावा rc 390 की बात करते हैं तो इसकी सीट हाइट है 824 एम एम और adventure 390 की बात करते हैं तो इसकी सीट हाइट है 855 एम एम। features की बात करें तो क्विक शिफ्टर आपको तीनों ही बाइकों में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा adventure 319 में कॉर्नरिंग एबीएस देखने को मिलता है। दोस्तों फाइनली बात करते हैं तीनों बाइकों की ऑन रोड प्राइस की। तो सबसे पहले duke 390 की बात करते हैं तो इसकी ऑन रोड प्राइस पड़ने वाला है तीन लाख इकतालीस हज़ार, तीन लाख बयालीस हज़ार तक का पड़ सकता है। rc 390 की बात करते हैं तो इसकी तीन लाख चौंसठ हज़ार, तीन लाख पैंसठ हज़ार तक का पड़ सकता है। और adventure 390 की बात करते हैं तो इसकी ऑन रोड प्राइस लगभग तीन लाख अट्ठासी हज़ार, तीन लाख नब्बे हज़ार तक का जा सकता है। तो दोस्तों ये है KTM की तरफ से 9 बाइक। इन 9 बाइकों में से कौन सी बाइक आप खरीदना चाहेंगे, कौन सी बाइक की features आपको अच्छी लगती है, कौन सी बाइक की आपकी डिजाइनिंग अच्छी लगती है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you. जय हिंद।